हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, मैं Durgesh sir और आज कुछ स्टैटिक gk जो कि ऑप्शनल के रूप में है उनको लेकर मैं प्रस्तुत हुआ हूँ। हिंदी में टाइपिंग मिस्टेक है, उस पर आप कोऑपरेट करिएगा और आप ऑप्शन से अपने कमेंट बॉक्स में ऑप्शन को जवाब के रूप में दें और लास्ट तक बने रहें। हम यह आशा करते हैं कि जितने आपको प्रश्न मिलेंगे, 20-21 प्रश्न हैं और उससे अच्छी, उससे अधिक आपके लिए उपयोगी इस प्रश्न की व्याख्या होगी। तो चलिए हम प्रश्न के चलो चलते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है कि शहीद दिवस कब मनाया जाता है? शहीद दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपका 5 जून, 15 जून, 25, 5 जून, 15 जून, 25 जनवरी और 30 जनवरी। तो आपको पता होना चाहिए कि 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है और किसके लिए मनाया जाता है। जब आप इसे जान जाएंगे तो आप इसे कभी नहीं भूल पाएंगे। महात्मा गांधी की जो पुण्यतिथि है या महात्मा गांधी को नाथूराम गोडसे ने 30 जनवरी को पाँच बज के सत्रह मिनट पर गोली से मारा था, तो इसी को हम लोग शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। चलिए अगला प्रश्न आपका है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके 9 सितंबर, 11 सितंबर, 12 सितंबर और 14 सितंबर। तो आपको पता होना चाहिए हिंदी दिवस जो मनाने का श्रेय है वह 14 सितंबर को जाता है। किसे जाता है? 14 सितंबर को जाता है। अब देखिए हिंदी दिवस मनाने का श्रेय आपको पता होना चाहिए 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा दिया गया। राजभाषा के रूप में दर्जा दिया गया, इसका मतलब है यह राष्ट्रीय भाषा नहीं है, भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं, लेकिन राजभाषा है। राजभाषा है, राजभाषा यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज है भारत की राजभाषा हिंदी। और संविधान सभा ने चौदह नवंबर, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा दिया। और भारतीय संविधान के भाग सत्रह, भारतीय संविधान के भाग सत्रह और आर्टिकल आपको पता होना चाहिए तीन सौ तिरालीस एक, तीन सौ तिरालीस एक में कहा गया है कि राष्ट्र की राजभाषा यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज कौन है? हिंदी। और लिपि कौन है? देवनागरी लिपि। चलिए अगला प्रश्न है आपका, गुलाम वंश का संस्थापक कौन है? गुलाम वंश का संस्थापक कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक। देखिए मिस्ट जो टाइपिंग है वो बहुत मिस्टेक है, लेकिन आप हमारी बातों को सुनेंगे। गुलाम वंश का संस्थापक कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, औरंगजेब। तो आपको पता होना चाहिए गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसने 1210 ईस्वी में दिल्ली के सिंहासन पर रूढ़ हुआ या दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था, ठीक है। यह दिल्ली का शासक बनने से पहले बदायूं का सूबेदार था। कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक है और यह दिल्ली के साथ गद्दी पर बैठने से पहले कहाँ का? बदायूनी का सूबेदार था। गुलाम वंश को और भी नामों से जाना जाता है, जैसे कि मामलुक वंश, मामलुक वंश या इसी को दास वंश भी कहते हैं। किसे? गुलाम वंश को। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका, आर्य समाज का संस्थापक कौन था? आर्य समाज का संस्थापक कौन था? देखिए आर्य समाज, आर्य समाज का संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती। ऑप्शन आप देखते रहिए, हम पूरा ऑप्शन को पढ़ने के समय को बचा रहे हैं। और आर्य समाज का संस्थापक कौन था? दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती थे जो 1875 में कहाँ पे? बम्बई में। तब बम्बई था, आज मुंबई हो गया। ठीक है, कब? 1875 में। 1875 में बम्बई में किया था। इनका उद्देश्य था बाल विवाह, सती प्रथा जैसी कुरीतियों को दूर करके और शिक्षा को बढ़ावा देना। चलिए अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो आपको पता होना चाहिए कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। और क्यों कहा जाता है यह आपको पता होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जो समुद्रगुप्त थे इन्होंने जितनी भी युद्ध लड़ा उसमें सभी में विजयी हुए। और यह भी कहा जाता है कि इनका वर्चस्व, इनका पूरा कब्जा पूरे भारत पर था। ठीक है, और इनके माता और उनके पिता को जानते रहिए। पिता इनके चंद्रगुप्त प्रथम थे, चंद्रगुप्त प्रथम, और माता थी कुमार देवी। ठीक है, इन सबसे इम्पोर्टेंट है कि किस इतिहासकार ने भारत का नेपोलियन चंद्रगुप्त को कहा था? किस इतिहासकार ने भारत का नेपोलियन चंद्रगुप्त को कहा था? तो उसको जानिए, V A Smith. V A Smith इतिहासकार जी हैं, इतिहासकार हैं जिन्होंने भारत का नेपोलियन किसे कहा था? समुद्रगुप्त को कहा था। आइए अगला प्रश्न है, जोग जलप्रपात किस नदी पर है? देखिए इसमें टाइपिंग जो है मिस्टेक है, उसको आप ध्यान दीजिएगा। जोग जलप्रपात किस नदी पर है? आपको पता होना चाहिए। जो जोग जलप्रपात था इसी को आप जोग गर सोक्का गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं। ठीक है, यह किस नदी पे है? कर्नाटक की शरावती नदी पे। किस राज्य में? कर्नाटक, कर्नाटक की शरावती नदी पर है। ठीक है, और इसकी ऊंचाई जो है दो सौ तिरपन मीटर है। दो सौ तिरपन मीटर इसकी क्या है? ऊंचाई है। मीटर याद रखिएगा, फुट नहीं मीटर। ठीक है, और भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात भी आपका पता होना चाहिए कि इसी राज्य में है। तो बताइए कमेंट करके उस राज्य, आ, उस जलप्रपात का नाम क्या है जो भारत का सबसे ऊंचा है। तो आपको पता होना चाहिए भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल, कुंचिकल जलप्रपात है, जो भी कर्नाटक राज्य में है और वह किस नदी पे है? वरही नदी पे। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल जलप्रपात जो वरही नदी पे है। अगला प्रश्न है, अफ्रीका का सबसे बड़ा देश, अफ्रीका का सबसे बड़ा देश कौन है? तो आपको पता होना चाहिए अल्जीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है। अल्जीरिया की राजधानी अल्जीरियस है और अल्जीरिया की मुद्रा है अल्जीरियस दिनार। अल्जीरिया की मुद्रा अल्जीरियस दिनार। या नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है, मतलब अफ्रीका का सबसे उत्तर में देश है कौन? अल-, अल्जीरिया, जो सबसे बड़ा देश है अफ्रीका महाद्वीप का। आगे चलिए, भारत की सीमा किस देश से सबसे कम लगती है? देखिए आपको पता होना चाहिए भारत की सर्वाधिक सीमा जो है बांग्लादेश से लगती है और सबसे कम सीमा किससे लगती है? अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान भी इसमें गलत लिखा हुआ है, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए 107 किलोमीटर और किससे लगती है? पीओके से, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और एक आपका है <clears throat> पीओके अभी जिसपे विवाद चल रहा है उसी से अफगानिस्तान की सीमा लगती है, ठीक है। अगला प्रश्न, अब भारत में स्थापत्य का स्वर्णकाल कहा जाता है? मुगल वंश, लोधी वंश, गुलाम वंश, सैयद वंश। देखिए इसमें तो ऑप्शन बहुत साफ दिया हुआ है कि मुगल वंश, लेकिन अगर पूछ ले कि मुगल वंश में भी किसे कहा जाता है तो आपको पता होना चाहिए किसे कहा जाता है, शाहजहां को। किसे कहा जाता है? शाहजहां को। शाहजहां का काल कब से था? 1628 से लेकर के सोलह सौ अट्ठावन तक। शाहजहां का काल 1628 से लेकर के सोलह सौ अट्ठावन तक था। और अगर पूछा जाए कि इसने क्या-क्या बनवाया था, देखिए क्या-क्या बनवाया था शाहजहां ने, तो आपको पता होगा ताजमहल, उसके बाद जामा मस्जिद, जामा मस्जिद, मोती मस्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास, मयूर सिंहासन इत्यादि को बनवाया था। और मयूर सिंहासन में आपको पता होगा कोहिनूर हीरा लगा था, जिसे अहमद शाह अब्दाली आया था और वह लूट के लेके चला गया, ठीक है। आगे चलिए, अगला छोटा सा प्रश्न है कि कुवैत की राजधानी क्या है? कुवैत की राजधानी कहाँ पे है? Kuwait city. चलिए अगले चलते हैं। देखिए पूछ रहा है कि कथक कहाँ का नृत्य है या कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है। तो कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य आपको पता होना चाहिए किस प्रदेश का? उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन है? कथक। अब कथक का अर्थ क्या होता है? कथा को, कथक का अर्थ होता है कथा को नृत्य के रूप में प्रस्तुत करना, कथा को नृत्य के रूप में प्रस्तुत करना क्या कहलाता है? कथक कहलाता है। और कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर प्रदेश का। आगे चलिए, पूछ रहा है कि बंगाल का शोक कहलाती है, बंगाल के शोक कौन सी नदी कहलाती है? तो आपको पता होना चाहिए जो दामोदर नदी है यह बंगाल का शोक कहलाती है। सभी नदियों के नाम है, ठीक है। दामोदर नदी पश्चिम बंगाल और झारखंड में बहने वाली नदी है। और बंगाल का शोक इसे पहले कहा जाता था, वर्तमान में यह कोई ऐसा विनाश नहीं करती है कि इसे इसे शोक कहा जाए, क्योंकि इस पर अब बांध बनाकर तमाम जल विद्युत परियोजना उत्पन्न की जाती है, तमाम जल, जल विद्युत उत्पन्न किया जाता है। आगे चलिए, कह रहा है संकटग्रस्त जंतु दैत्याकार पांडा, पाड़ा नहीं है पांडा है, ठीक है। पांडा पाया जाता है चीन में, नेपाल में, भारत में। तो यह कहाँ पाया जाता है? चीन में। आपको पता होना चाहिए कि चीनी भाषा में इसे झुयांग मायो कहा जाता है। चीनी भाषा में इसे झुआंग मायो कहा जाता है। चीन के लोग इसे मानते हैं या विशालकाय बिल्ली भालू कहा जाता है, विशालकाय बिल्ली भालू कहा जाता है। यह चीन के बांस के जंगलों और तिब्बत के हिमालय पर्वत के ढालों पर पेड़ों पर रहते हैं। कहाँ पर रहते हैं? पेड़ों पर रहते हैं। क्या है? पांडा है, ठीक है। चलिए आगे, कह रहा है विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? या विजय स्तंभ स्थित है तो आपको पता होना चाहिए विजय स्तंभ राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली। तो दिल्ली भी इसमें देखें कई टाइपिंग मिस्टेक बहुत अधिक है, तो राजस्थान में स्थित है। और इसके इतिहास के बारे में हम बात करेंगे तो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में इसे मेवाड़ के राजा, मेवाड़ के राजा मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने, किसने? राणा कुंभा ने, मेवाड़ के राजा या मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने महमूद खिलजी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की सेनाओं पर सारंगपुर की लड़ाई के विजय के स्मारक के रूप में 1440 से 48, 1440 से 48 के बीच में बनवाया था। और आप यह जानिए कि मुगल सेनाओं से लड़ते हुए उनकी विजय में, और कौन सी लड़ाई की, सारंगपुर की लड़ाई की विजय में राणा कुंभा ने बनवाया था विजय स्तंभ। कहाँ पे? राजस्थान में। और कब? 1440 से लेकर 1448 ईस्वी के बीच में। चलिए आगे, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? लोकटक झील बहुत चर्चित प्रश्न है, बहुत चर्चित प्रश्न है कि लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर में। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर में। भारत के पूर्वोत्तर भाग में यह अपनी सतह पर तैरते हुए वनस्पति और मिट्टी के द्वीप, या तैरता हुए वनस्पति और द्वीप, इनके लिए मशहूर है, ठीक है। आगे चलिए, एक सींग वाले, देखिए सिंह लिखा हुआ है, यहाँ पे सींग होना चाहिए। एक सींग वाले गैंडे किस उद्यान में मिलते हैं? यहाँ पे ऑप्शन देखिए दो हैं, दोनों सही है, मानस और काजीरंगा दोनों सही है। और आप जानते रहे कि यह चार, जो असम है, असम राज्य के चार राष्ट्रीय उद्यानों में एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है। एक का नाम पोबीतोरा है, पोबीतोरा, और एक का राजीव गांधी, राजीव गांधी, पोबीतोरा, मानस और काजीरंगा। इन चार, मुख्यतः चार उद्यानों में या राष्ट्रीय उद्यानों में एक सींग वाले गैंडा पाए जाते हैं। और किस राज्य में? असम में। आगे चलिए, कह रहा है फूलों की घाटी अवस्थित है या स्थित है या पाई जाती है किस राज्य में? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, बिहार और जम्मू कश्मीर। तो आपको पता होगा कि उत्तराखंड राज्य में फूलों की घाटी पाई जाती है और यह राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में स्थित है। कहाँ क्षेत्र में? गढ़वाल क्षेत्र में, गढ़वाल क्षेत्र में स्थित है। इसे यूनेस्को द्वारा, इसे यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ बयासी में, इसे यूनेस्को द्वारा U N E S C O, इसे यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ बयासी में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया और यह नंदा देवी अभ्यारण्य का भाग है। किस अभ्यारण्य का भाग है? नंदा देवी अभ्यारण्य का भाग है और इसे उन्नीस सौ बयासी में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया। किसे? फूलों की घाटी को। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। आगे चलिए, आगे बोल रहा है पाल घाट दर्रा अवस्थित है, यानी कि पाल घाट दर्रा कहाँ पे पाया जाता है? ठीक है, तो देखिए पाल घाट को पालक्काड़ दर्रा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पालक्काड़ भी दर्रा भी कहते हैं। ठीक है, पाल घाट को पालक्काड़ दर्रा भी कहते हैं और यह भारत के पश्चिमी घाट में एक पहाड़ी दर्रा है जो तमिलनाडु के कोयम्बटूर को केरल के पालक्कड़ से जोड़ जोड़ता है। कोयम्बटूर के, के, कोयम्बटूर को केरल के पालक्कड़ से जोड़ता है और यह उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच है। किन दो पहाड़ियों के बीच है? नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में है कौन? पालघाट दर्रा। और पालघाट दर्रा किन को जोड़ता है? आप यह ध्यान रखिएगा, भारत के पश्चिमी घाट में एक पहाड़ी है जो तमिलनाडु के कोयम्बटूर को केरल के पालक्कड़ से जोड़ता है। ठीक है, केरल के पालक्कड़ को तमिलनाडु के मतलब दो राज्यों के दो स्थानों को जोड़ता है, एक कोयम्बटूर और एक पालक्कड़।
चलिए अगला प्रश्न कह रहा है, सर्वप्रथम भाषाई आधार या भाषाई आधार पर गठित होने वाला राज्य। तो आपको पता होना चाहिए, आप शॉर्ट में लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र। ठीक है, तो आपका सही जवाब क्या है? आंध्र प्रदेश। आपको पता होना चाहिए मित्रों कि श्री रामल्लू जो आंध्र प्रदेश के थे, इन्होंने भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश को अलग करने के लिए मांग किया था। ठीक है, और यह इक्यावन इक्यावन बावन दिन तक भूख अनशन पर बैठे और इनकी मृत्यु हो गई। उसमें हमारे देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। ठीक है, दिसंबर में इनकी मृत्यु हो गई थी बावन में ही। ठीक है, और नेहरू जी बड़े दबाव के आधार पे कई आयोग बनाया गया, लेकिन जब मृत्यु हो गई तो देश में बहुत विद्रोह होने की स्थिति आ गई। तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य बना कौन? आंध्र प्रदेश। ठीक है, और अगर पूछा जाए कि राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो आपको पता होना चाहिए कि फजल अली, फजल अली राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे। फजल अली कौन थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपको पूछ रहा है, अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के किस जिले में स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए लगभग उनतीस चट्टानों को काट करके, लगभग उनतीस चट्टानों को काट करके बौद्ध स्मारक है। कौन सा स्मारक है? बौद्ध स्मारक है। यह गुफाएं द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व, द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में बनाई गई थी। ठीक है, जो अजंता नामक गांव में है और किस जिले में है? औरंगाबाद जिले में है। किस जिले में है? औरंगाबाद जिले में है। इसका आंसर पहला हो जाएगा। इसमें अजंता की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? औरंगाबाद में। औरंगाबाद जिला है और अजंता क्या है? गांव का नाम है। बाकी ये तीन ऑप्शन गलत हैं, थाने, कोल्हापुर और इत्यादि। चलिए आगे, आज का आखिरी प्रश्न है। ठीक है, आज हम इसमें टाइपिंग में बीस दिखा रहा है, लेकिन हम आपको इक्कीस प्रश्न कराए हैं। आज का लास्ट प्रश्न है कि पटना पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए पटना पक्षी विहार पटना में ना होकर के कहाँ पे है? यूपी में है। ठीक है, पटना पक्षी विहार एटा जिले में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी।
उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। यह यूपी का सबसे छोटा, यूपी का सबसे छोटा अभ्यारण्य है या पक्षी अभ्यारण्य है? सबसे छोटा पक्षी अभ्यारण्य है और इसमें 300 से अधिक विभिन्न प्रजातियां पक्षियों की पाई जाती हैं। ठीक है, तो मित्रों आप अपना राय अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। और यह प्रश्न एक मित्र ने सुझाव दिया कि ऐसे भी बनाया जाए, तो उस पर हमने विचार किया और जैसा आपका रिएक्शन होगा उसी हिसाब से या तो हम बोर्ड पे या फिर इसी प्रकार से मिलेंगे। ठीक है, धन्यवाद।